असलाम लेकुम, हेलो एब्रिवन, वेलकम टू शेफ इंदा किचन, आज मैं आपके लिए चिकन टिकका बिर्यानी के रेसिपी लेकर आई हूँ, तो सबसे पहले हम बनाएंगे चिकन टिकका, फिर हम बनाएंगे बिर्यानी, तो वीडियो को स्किप नहीं किजेगा और इन तक पूरा दिखिएगा, तो चले फिर हम बनाना शुरू करते हैं, तो इसे बनानी के लिए सबसे पहले हमें चिकन को करना है, मैरिनेट यहां पर मैंने चिकन ले लिए है, तो इसमें पहले हम 1 टेबल इस्पून जिंजर और 1 टेबल इस्पून गर्लिक पेस डाल देते हैं, 1 1 टेबल इस्पून डालों की मस्टर्ड ओयल, चिकन टिक का मसाल आप किसी भी ब्रैंड की यूज कर सकते हैं, और यहां पर 50 ग्रैम देही और इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और मिक्स करने के बाद चिकन को हम 30-40 मिनट्स मारिने होनी के लिए रख दे चिकन के सारे पीसे तो आप चिकन की कलर देखे कितनी ब्राइट इतनी अच्छी क motherfarna आई है तो यह पूद आपको चिकन टik नक्टा मसाला से आईगी उसकी टेष्ट भी खी मोट वहाँ होती है ज्र inspired बेढ too जाले फिर छोड़ी सबस्कारों करें गोड में चीकन कि llegar हो जाएगी तो मुलुर्त डुर्म सी हो जांगी में अजै करें चीकन से पाने होगह चाहिए हम लोगो चाहिएगी तो फिर हम इसे टर्न करेंगे और तुरम करें दूंकं का क्यों ध्युक यहां पर मैंने 1kg बासमती राइस को दोकर भिगो दिया है और अब चलती है ग्रेवी बनानी के लिए तो यहां पर पतीले में मैंने और डाल दिया है तो आप यहां पर बड़े साइस के प्यास को बारी काट ली हूँ उसे डालकर हम इसमें गोल्डन ब्राउन करें तो आप य तो आप अपर ब्राउन हो गए हैं तो यहां पर में 1 टीशपून जिंजर और 1 टीशपून गार्लिक पेस डाल कर थोटी मिनट तक हम इसे साथे करेंगे और अब इसमें डालती हैं वन टीस्पूण ब्रेचिली पावडर 1 टीशपून टिक्का मसाला और हाफ टीशपून क्रश्भूल मसाले को भूं लेते हैं इसơi बादे बहुत अच्छी सी पानी डाल शीक्या शीकस्की अच्क दख्थ साथ देते हैं तो यहां पर हमें प्याजड़ड़ हो जब पानी बचे जब तो खिल 200 g टही और अब डाल दोंगी पुदीने के पत्ते हरीधनिया के पत्ति अगर में अगर आपको तीखा पसंद है तो आप छीरा लगा सकते हैं मैंने इसे बिलकुल साबुत डाल दिया है, तो मसाले अप देखे कितनी पॉफेक्ट दिक रही है, इसकी कलर भी और ओयल भी इसमें से सैपरेट हो गया है, यह मसाला बहुत टेस्टी होता है, इस मसाले से ही आप दो चार पराठे खा लेंगे, तो मसाला बिलकुल रेडी है, ना तो चावल को होई है तो यहँ पर पानि को आने के लिए पानी के लिए फशार्श नया हम बार हर ले लिए हैं तो यहाँ पे पानी को मै नजी critics कर ली हूँ तो पानी में बॉयल आ गया है, तो चले अब इसे खोल लेती हूं, और इसमें चावल डाल लेती हूं, तो चावल को मैंने भीगो के रखा था, तो इसे एक घंटे हो गया है, तो अब इसे हम डाल कर चावल को पकने देंगे, तो जैसे हम सारे बिर्यानी में चावल को 70-80% पक चावल बीच से टूट रही है तो यह देन है तो अब मैं इसके पानी को चान लेती हूं उसके बाद हम बिर्यानी के असेंबलिंग करेंगे तो जिस बतीले में हमें बिर्यानी बनानी है तो सबसे पहले हम नीचे टमैटो की स्लाइस डाल दे रही हूं इससे जब आप चावल डालिएगा तो ना तो नीचे आपकी चावल जलेगी ना तो अकड़ेगी तो इसलिए नीचे टमैटो की स्लाइस डाल देचेगा तो इसके तिकã को हम पूरे चावल के उपर अच्छे से फैलाकर रख देते हैं और अब हम इसके उपर डालेंगे थोड़े पुदिने के पत्ते और हरी धनिया के पत्ती और बाकी जो remaining चावल जितने भी हमारे पास बज गया है वो सारे चावल को हम इसके उपर डाल देंगे और लास्ट में हम फिर इसके उपर डालेंगे थोड़े पुदिने के पत्ते थोड़े हरी दनिया के पत्ती और मैंने ठंडे दूद में सैफ्रोन कलर को घोल लिया है उसे हम इसमें डाल देते हैं और साथ में इसमें डालेंगे घी यहाँ पर में घी का यूज कर रही हूं आप चाहे तो ऑईल भी डाल सकते हैं रिफाइन ऑईल बट उसे एक पर गरम कर लिजेगा कच्छ ऑईल नहीं तो अब हम इसे cover करके हम इसे दम पर रखेंगे तो पहले के 5 मिनट अम इसे high flame पर रखेंगे उसके बाद के 25 फाइव मिनट हम इसे low flame पर दम पर रखेंगे तो बिर्याणी हमारी दम बन कर तयार हो गई है तो इसे हम थोड़े से मिला लेते हैं उपर नीचे करके उसके इस बिर्यानी से बहुत ही जबज़सी खुश्बियारी है तो आप इस बिर्यानी को बनाए खाए पनी फैमिली को खिलाए फ्रिंस ज़रूर ट्राइ करें मेरे इस रेसिपी को और वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में बताईएगा वीडियो को लाइक किजिए शेयर किजिए फ्रिंस और फैमिली में और अगर मेरे चैनल पहली बार आया है और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप से हमबल रिक्वेस्ट एक प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ल